Hello my dear student and teachers, how are you all? I hope that everyone will be fine. Students, आज स्पेशली ये जो वीडियो है हमारे टीचर्स के लिए है। हम देखे भी होंगे कि क्या होता है कि कुछ टीचर्स होते हैं जब classroom में जाते हैं तो उनसे students काफ़ी इंटरेक्ट होते हैं, लेकिन कुछ जो टीचर्स होते हैं जब classroom में इन करते हैं और जब वो टॉपिक पर डिस्कशन करते हैं तो बहुत से बच्चे उनकी क्लास में शोरगुल करते हैं। तो टीचर्स के लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन जाती है। और जब आप अच्छे टीचर्स हैं या कह लें कि किसी टॉपिक पे अच्छे से और डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन बच्चे जो है ना, students आपसे इंटरेक्ट नहीं हो पाते हैं, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं और जब students जब इंटरेक्ट नहीं हो रहा है, मीनिंग वो शोरगुल करेंगे, और जब शोरगुल करेंगे तो आपका जो टीचिंग में है कहीं ना कहीं व्यवधान पैदा होगा, तो उस वक्त आपके अंदर इरिटेशन पैदा होता है। तो अब है कि आज के स्पेशली जो वीडियो है इसी पे हम बात करेंगे हमारी कि आखिर हम एक classroom को कैसे एक मज़ेदार बनाएं, इंटरेस्टिंग बनाएं, ताकि हमारे जितने भी students हैं हमसे इंटरेक्ट हो जाए, हमसे जुड़ जाए, है ना। ऐसे भी तो देखा ही जाता है ना कि सही बात है कि बहुत से टीचर्स जाते हैं तो सारे बच्चे इंटरेक्ट हो जाते हैं, बहुत अच्छे से वो क्लास ले पाते हैं, उनको पता ही नहीं चलता है कि 40 और 45 मिनट का जो बेल है वो कैसे ख़त्म हो गया। लेकिन कुछ होते हैं कि भाई उनको एक टाइम काटना हो जाता है कि भाई कैसे 40 मिनट कटे कि मैं क्लास से बाहर आऊँ, है ना। लेकिन ये अब आए अच्छे टीचर्स की ये तो एक पहचान है ना, जब classroom में जाएं तो डेफिनेटली आप सारे students इंटरेक्ट हो। चले आज इसी मौजू पे, इसी विषय पे हम लोग डिस्कशंस करेंगे। तो आज स्पेशली हम देखते हैं ना, जब classroom में जाते हैं ना तो क्या होता है ना, अपने आप को हम प्रिपेयर्ड होके नहीं जाते हैं, हमारे ही अंदर फुल ऑफ कॉन्फिडेंट नहीं होता है, हमारे अंदर वो फेस का स्माइलिंग नहीं होता है, हमारे अंदर क्या होता है ना कि हम पहले से कोई प्री प्लानिंग नहीं करते हैं, हमारी जो लेसन प्लान है उसको ठीक से हम तैयारी नहीं करते हैं। याद रखेंगे, बाकी दुनिया की कोई भी टेंशन हो, कोई भी वरीज हो, कोई चिंताएं हो, कोई भी प्रॉब्लम्स हो, लेकिन वो चिंता, वो प्रॉब्लम, वो टेंशन्स कभी भी आप classroom में लेकर ना जाएं। हो सकता है बहुत से आपको एग्जाम्पल भी देखते हैं ना कि बिल्कुल हम लोग ने, याद है मुझे कि मैंने एक फिल्म देखा था मेरा नाम जोकर। मेरा नाम जोकर में क्या होता है, जो एक्टर होता है उसकी माँ की जब डेथ हो जाती है, लेकिन क्या होता है ना, जो अपने आप को रिप्रेजेंट करना होता है पर्दे पे, स्टेज पे जाकर, तो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे अपना एक्टिंग रिप्रेजेंट करता है, पल भर के लिए वो सारे दुख मुसीबत को भूल जाता है। सिमिलरली जब classroom में जब एंटर करें तो आपकी जितनी भी प्रॉब्लम है, टेंशन है, उसको बाहर रखना होगा।
और जैसे आप क्लास में जब एंटर करते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप फुल कॉन्फिडेंट रहें, आपके चेहरे पे स्माइलिंग रहे। और जैसे जब क्लास में एंटर करें तो डेफिनेटली इस तरह के जैसे आप ग्रीटिंग करते हैं, आप ही ग्रीटिंग पहले करते हैं, good morning all of students, है ना, आप ही ग्रीटिंग करते हैं, फिर बच्चे आपके स्टैंडिंग पोजीशन में आपके वो आंसर देते हैं बड़ा। हाँ, आप जो भी आपने ग्रीटिंग करते हैं ना, आपका जो फेस होना चाहिए ना, बिल्कुल स्माइलिंग होनी चाहिए, एक मुस्कुराता हुआ चेहरा होना चाहिए। आप ग्रीटिंग करते हैं, ग्रीटिंग के बाद एक्चुअली क्या होता है ना कि हम classroom में जाते हैं तो ग्रीटिंग के बाद, अभिवादन के बाद सीधे हम क्या करते हैं, बुक ओपन करवाते हैं या बोर्ड पे काम करना शुरू करते हैं। ये कहीं भी टीचिंग स्किल्स अच्छा नहीं है और इससे बच्चे जो है ना आपसे कभी इंटरेक्ट नहीं होते हैं। आप कहीं भी आप देखे होंगे कि आप एग्जाम्पल है कि जब बच्चों से कुछ हमको कहलवाना है या बुलवाना है तो पहले क्या करते हैं, एक माहौल ना पैदा करते हैं। मान लीजिए अगर सुनना चाहते हैं, बच्चों से गीत सुनना चाहते हैं तो क्या बच्चे से गा देंगे? आप कई बच्चों से कहते हैं ना, कई बच्चों से कहते हैं, बट वो गाने में असक्षम होता नहीं जा, जबकि वो जानता है गाना लेकिन वो नहीं गाता। क्यों? क्योंकि उस तरह के हम माहौल नहीं बना पाते। तो पहला काम क्या है कि जिससे हम classroom में जाते हैं और सीधे बोर्ड वर्क पे चले गए, क्लास किताब को ओपन कराएंगे तो डेफिनेटली इससे बच्चे तो इंटरेक्ट होते ही नहीं है, है ना। तो इसीलिए सबसे पहला मेरा काम है, आप किसी लेसन्स को पढ़ाते हैं ना, पहले वार्मर होते हैं। वार्मर का मतलब क्या होता है ना कि उससे क्या बोलते हैं कि पहले उस कहानी के पहले इस तरह की क्वेश्चंस को अराइज करना कि बच्चे के अंदर उत्सुकता पैदा होता है कि आगे स्टोरीज में क्या होगा। जिस तरह क्रिकेट के मैदान में जब एक और जो क्या होते हैं ना कि जब वो बैट्समैन जब खेलने के लिए जाता है तो क्या करता है, पहले अपने आप को वार्म करता है, अपने आप को ये शरीर को हिलाता है, बल्ला को घुमाता है, ताकि अपनी बॉडी को वार्म करता है, तब जाकर वो खेलता है। सिमिलरली एज ए टीचर्स हम classroom में गए तो सीधे हम पढ़ाने की कोशिश न करें, बल्कि बच्चे से पहले राब्ता करें, मतलब उससे कॉन्वर्सेशन करें। एक ऐसी कॉन्वर्सेशन, कुछ बच्चों से हालचाल पूछ लेंगे, कुछ बच्चों से बातें कर लेंगे अच्छी अच्छी, मतलब इस तरह बातें करेंगे कि उस classroom कुछ, कुछ खुशनुमा हो जाए। और जिस टॉपिक को, जिस टॉपिक को आपको टीच करना है, ऐसे बातें करें, ऐसे बातें करें कि अंत में बहुत सारे क्वेश्चन के माध्यम से धीरे-धीरे उस टॉपिक पे लाने की कोशिश करें, है ना। तब आप क्लास को स्टार्ट करेंगे तो हो सकता है बच्चे आपसे इंटरेक्ट करना शुरू करते हैं। हाँ, एक तो प्रॉब्लम होता है, एक प्रॉब्लम होता है, मान लीजिए आपके classroom में कितने बच्चे हैं, मान लीजिए 45 या 50 बच्चे हैं या 40 बच्चे हैं। हाँ, उस 40-45 बच्चे में कुछ बच्चे नोटी होते हैं, शरारती होते हैं, 5-7 ऐसे बच्चे होते हैं जो शरारती होते हैं और उनको control करना सबसे अहम बात है। अगर उनको control नहीं कर पाते तो कहीं ना कहीं आपकी classroom में व्यवधान पैदा करते हैं, आपको डिस्टर्बेंस करते हैं। तो उनको भी control करना बहुत बहुत ही आसान तरीका है। मान लीजिए आप किसी टॉपिक को टीच कर रहे हैं ना, किसी टॉपिक को टीच कर रहे हैं तो उनको कैसे कंट्रोल करेंगे, उनको कंट्रोल कैसे करेंगे। मान लीजिए किसी टॉपिक को आप टीच कर रहे हैं, टीच कर रहे हैं और जब भी पाँच मिनट या सात मिनट आप टीच कर लेते हैं ना, बीच बीच में आप क्वेश्चन करें, क्वेश्चन करें। लेकिन पहला जो क्वेश्चन होना चाहिए, जो आपको लग रहा है ना कि पाँच सात बच्चे जो है नॉटी है, ये आपसे इंटरेक्ट नहीं होते हैं, आपसे जुड़ते नहीं हैं, तो उनसे क्वेश्चन कीजिए। उसमें से किसी एक से क्वेश्चन करेंगे, चूँकि वो तो आप जो टीच कर रहे हैं ना उस पर उसका ध्यान नहीं है, वो अपने में कॉन्वर्सेशन करें, बातें करें। जैसे उनसे एक सवाल करेंगे, क्वेश्चन करेंगे, तो क्या होगा, अब वो जो स्टैंड अप होगा, चूँकि वो सुना नहीं है तो आंसर नहीं दे पाएगा। तो अब क्या होगा, उसके जो चार पांच पार्टनर होंगे उनके अंदर एक भय होगा, उनके अंदर भी डर होगा, अरे सर जी बीच बीच में क्वेश्चंस कर रहे हैं, अगर हम ठीक से नहीं देखेंगे तो हमसे भी प्रश्न पूछेंगे, तो हो सकता है कि मैंने स्टैंड स्टैंड अप करा कर हमको भी थोड़ा सा सर जी कुछ बोल सकते हैं। तो अब क्या होता है कि उसको देखकर बाकी जो उसके Naughty student होते हैं, फ्रेंड्स होते हैं, वो भी शांत हो जाते हैं। तो ये तरीका बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको हम लोग सतत मूल्यांकन करते हैं कि बीच बीच में जो है आप क्वेश्चंस करते रहेंगे, पाँच दस मिनट टीच करें, और जो टीच कर रहे हैं ना उसी से रिलेटेड क्वेश्चन करें। कोशिश करें कि जो वीक स्टूडेंट्स है, जो पुअर स्टूडेंट है, जो Naughty स्टूडेंट है, उससे ही क्वेश्चन, उससे ही क्वेश्चन दागे। होगा क्या, जब उससे क्वेश्चन करना शुरू करेंगे ना तो वो आप के क्लास में कंट्रोल रहेंगे, और जब वो कंट्रोल रहेंगे तो बाकी जो अच्छे बच्चे हैं तो तो आपसे ऑलरेडी इंटरेक्ट है। जब वो इंटरेक्ट हो जाएंगे ना तो डेफिनेटली आप क्लास को बहुत अच्छे ढंग से कंडक्ट कर सकते हो। तो आपकी ये टेक्निक जो है ना, ये तकनीक जो है ना बहुत आसान। हाँ एक बात और है, और बाकी जो Naughty students है ना उससे ज़्यादा आप इरिटेट ना, उससे दूरियां ना बनाएं। ये बात नहीं कि चलो भाई अब आकर बाहर उसकी शिकायत करते हैं, उसकी ये बच्चा ख़राब है, ये बच्चे बड़ा ही परेशान करते हैं, नहीं, उसके करीब जाएं। अगर क्लास के बाहर कभी लंच होता है तो वो पाँच छः स्टूडेंट से मिले, एक फ्रेंडली काम करे, एक दोस्ताना भी दोस्ती बनाना पड़ेगा, और दोस्त बनाकर ही हम उनकी समस्याओं को हल कर सकते, उससे जुड़ कर उनको समझा सकते हैं। क्योंकि ये किशोरावस्था होता है ना, ये बड़ा ही, ये एज जो है ना काफ़ी एक इसमें उबाल आता है। आ, वो कुछ किशोरावस्था में बॉडी के अंदर इतनी बड़ी परिवर्तन चेंजिंग होता है ना कि खुद स्टूडेंट भी नहीं समझ पाता है। तो उसमें अगर कोई सीरियस आप स्टेप लेते हैं तो आपके साथ अनहोनी हो सकता है। हो सकता है कि आप देखेंगे हमारी जो शिक्षा डिपार्टमेंट ने स्टिक का क्यों आखिर क्यों रोक लगा दी, इसलिए यही बात है ना कि आप जब मारते हैं तो उनके चेहरे पे कोई ना कोई प्रॉब्लम या कोई ना कोई एक्टिविटीज होते हैं, कोई ना कोई रिएक्शन होता है, है ना। तो इसीलिए उसको दोस्त बनाए, दोस्त बनाकर भी उसकी समस्याओं को हल कर सकते हो। ऐसे भी आप जानते हैं एक teacher का रियल डेफिनेशन क्या है, a teacher is a friends, guide and philosopher, है ना। तो पहले फ्रेंड्स, जब फ्रेंड्स बनाएंगे ना तो आपसे वो खुल के बातें करेंगे, खुल के बातें करेंगे तो उसमें आप उसको काफ़ी हद तक उसको समझा सकते हो, काफ़ी हद तक उसमें इम्प्रूवमेंट कर सकते हो। ऐसी बात नहीं है कि हमने देखा भी है कि जो बच्चे क्या बोलते हैं सातवीं आठवीं नौ में बहुत ही बदमाश थे, बट टेन में ट्वेल्व में जाकर उसमें काफ़ी चेंजिंग आया और बहुत अच्छा किए। तो ऐसा नहीं है, एज ए टीचर्स मेरा ड्यूटीज़ है कि अंत तक अपनी बातों से उसको समझाएंगे, अंत तक समझाएंगे। और इस तरह आप देखेंगे ना कि class-room जो है ना, आपका class-room बहुत बेहतर हो सकता है और class-room बहुत अच्छा हो सकता है। होता क्या, एक और चीज़ हम क्या करते हैं ना, एक लेसन्स को मान लीजिए, एक लेसन आपके लेसन मान लीजिए कोई भी हिंदी का इंग्लिश का लेसन है, मान लीजिए उसमें कितने, एक किताब है, इंग्लिश की किताब है, उसमें कितने लेसन है, मान लीजिए पंद्रह सोलह लेसन है, हमको दो सौ बीस दिन वर्किंग डे है, हम लोग क्या करते हैं एक दो दिन में लेसन को समाप्त करते हैं। अरे भाई आप देखिए लेसन ये पार्ट एक पेज में है या दो पेज में है, लेकिन एक्सरसाइज पाँच छः पेज में बनाना है। और एक्सरसाइज डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का होता है, फिल इन द ब्लैंक्स होता है, फॉल्स एंड ट्रू होते हैं, मैचिंग मैचिंग होते हैं, अपोजिट वर्ड्स होते हैं, उसके बाद मिस स्पेल्ट वर्ड्स, ये सारे होते हैं। तो मेरा जो ड्यूटी है आफ्टर एंडिंग द लेसन आप अगर एक्सरसाइज को कंप्लीट नहीं कराते हैं, एक्सरसाइज को नहीं बनवाते हैं, तो रियली कहीं ना कहीं आपकी प्रॉब्लम होगा, वहाँ पे कहीं ना कहीं समस्या आपकी बढ़ जाएगी। और क्या होता है ना कि बच्चे जो है ना वो सीख नहीं पाते हैं, लेकिन जैसे आप लेसन को टीच करते हैं, लेसन को टीच करने के बाद जितनी एक्सरसाइज है, चाहे वो जितनी भी एक्सरसाइज है उसको हम सॉल्यूशन कराते हैं ना, तो बच्चे क्या होते हैं ना कि उसके अंदर कहीं ना कहीं निखार पैदा होता है। तो सीखने सिखाने की जो प्रक्रिया है बिल्कुल उसके करीब आके हम कर सकते हैं, दूर जाकर हम सीखने सिखाने की प्रक्रिया को हम कभी नहीं कर सकते हैं। इसलिए अगर class-room को डेफिनेटली अपने वर्ग कक्ष को बहुत ही स्ट्रांग बनाना है, बहुत ही अच्छा बनाना है, तो सारे students से डेफिनेटली जुड़ना होगा। और जब students आप इनसे आपसे जब इंटरेक्ट ही नहीं हो पाएंगे तब कुछ नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड से मैंने ये बताया कि आखिर अपने एक class-room को कैसे स्ट्रांग बनाएंगे। हाँ, डेली रोज़ रोज़ आप जब जाते हैं class-room में तो आप एक प्लानिंग करना ही होगा, जिसको लेसन प्लान बोलते हैं ना, प्लानिंग करना होगा। एक ही मेथड को बार बार ले जाते हैं तो उससे बच्चे थोड़े फेडअप होते हैं। तो आप एक प्लानिंग करना होगा। आप कम से कम class-room जब ओवर हो, घर पे जाएं चाहे आएँ, तो उसके बारे में थोड़ा तो दस मिनट आधा घंटा तो सोचना ही होगा ना कि class-room को अपने स्ट्रॉन्ग कैसे बनाएं, मजबूत कैसे बनाएं, सोचना होगा। और डेफिनेटली ऐसे सोचेंगे। और जिस टॉपिक को, जिस सब्जेक्ट को आप पहले अगर पढ़ाने जा रहे हैं तो डेफिनेटली आप खुद स्टडीज़ कर ले, उस लेसन्स को इतने स्ट्रांग बना ले और इतने स्ट्रांग बना ले ताकि इतने ढंग से पढ़ाएं कि बच्चे काफ़ी आपसे इफेक्ट होंगे। बट पता चलता है ना कि ख़ुद ही हम स्टडीज़ करके नहीं गए हैं और ख़ुद ही उसमें हमारी माने फुल्ली नॉलेज नहीं है, वहाँ जाते हैं तो कहीं ना कहीं हेजिटेट करते हैं। ऐसी बात नहीं है, बहुत सारे एक दो परसेंट students होते हैं ना काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं, तो आपके टीचिंग स्किल को देख रहे हैं और कहीं भी आप प्रॉब्लम क्रिएट करते तो हो सकता है कि ओबीडियंट students हो, आपको डिस्टर्ब ना करे, बट अंदर अंदर आपकी टीचिंग स्किल को समझ जाते हैं। इसीलिए class-room में जाने के पहले आप अपने आप को भी प्रिपेयर्ड कर ले, सारे लेसन्स को अच्छे से तैयार कर ले, तब class-room में एंटर करें तो डेफिनेटली आपका क्लास बहुत अच्छा रहता है। चूँकि आपका जो तेज स्टूडेंट है, अच्छे स्टूडेंट है ना, तो आपके टीचिंग क्वालिटी को देखते हैं, टीचिंग क्वालिटी से वो काफ़ी इफेक्टिव होते हैं, प्रभावित होते हैं। बाकी जो Naughty स्टूडेंट है, हमने बताया कि दूसरा तरीका अख्तियार करेंगे। अब बाकी जो अच्छे स्टूडेंट है वो तो आपके टीचिंग स्किल से ही एकदम प्रभावित हो जाएंगे, अरे सर जी का जो वो पढ़ाने का आइडिया है ना बहुत बेस्ट है। तो मैं बताऊं कि ये जो तरीका आज जो मैं वीडियो बनाने का मेन तरीका है कि हम अपने classroom को कैसे शोरगुल से बचाएं और कैसे इफेक्टिव बनाएं और कैसे सशक्त बनाएं और कैसे बच्चों को सारे इंटरेक्ट कर लें, ये मेरा एक छोटा मोटा सुझाव था। मैं समझता हूँ कि ये छोटे से सुझाव आप लोग को पसंद आए होंगे आए होंगे तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए और फिर मिलते हैं अगले वीडियो के पास, अगले वीडियो में अगले सुझाव के साथ। आज इतना ही, शुक्रिया।